QR code gallery Se Scan Karke Payment Kaise Kare? क्या आप भी जानना चाहते हैं आपके व्हाट्सएप पर या फिर आपकी गैलरी पर कोई क्यूआर कोड आया है, अब आप उसे स्कैन करके पेमेंट करना चाहते हैं तो वो आप कैसे कर सकते हैं? 2024 के अंदर एकदम लेटेस्ट वीडियो है। आपके पास कोई भी यूपीआई ऐप हो गया, गूगल पे, फ़ोन पे, कोई भी एक्स वाई जेड ऐप है, यूपीआई ऐप, उससे आप करना चाहते हैं तो आपको देखो क्या करना है, उनसे कहना है क्यूआर कोड अपना भेज दीजिए। जैसे ही वो व्हाट्सएप पर क्यूआर कोड भेजिए भेजेंगे तो आपको यहाँ पे इस तरीके से उसे डाउनलोड कर लेना है। जैसे ही आप क्यूआर कोड को डाउनलोड करेंगे, अब आपको देखो वो क्यूआर कोड गैलरी के अंदर देखने के लिए मिल जाएगा व्हाट्सअप में। आपको चेक करना है, व्हाट्सअप होगा, इस तरीके से आपको देखने के लिए वो मिल जाएगा, ठीक है। अब आपको देखो क्या करना है, आपको अपने फ़ोनपे पे क्लिक करना है। जैसे ही फ़ोनपे पे क्लिक करेंगे इस तरीके से फ़ोनपे का पेज खुल के आपके सामने आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे स्क्रीन का एक यहाँ पे ऑप्शन होता है, यानी कि लोगो होता है, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो अब यहाँ पे आपको नीचे की तरफ यहाँ पे ये देख सकते हैं एक गैलरी का ऑप्शन दिखेगा और एक दिखेगा यहाँ पे फ्लैश लाइट का, ठीक है। तो यहाँ पे आपको फर्स्ट नंबर पे जो गैलरी का ऑप्शन दिख रहा है इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे अब यहाँ पे आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको इमेज को सिलेक्ट करना है। इमेज को सिलेक्ट करेंगे, अगर आपका यहाँ व्हाट्सअप पे आया तो व्हाट्सअप पे क्लिक करेंगे, जहाँ पर भी आया है उस पर आप क्लिक करेंगे। जैसे कि मेरा यहाँ व्हाट्सअप पे आया तो व्हाट्सअप पे मैंने क्लिक कर दिया। जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे ऑटोमेटिक डिडक्ट कर लेगा, ठीक है। अब यहाँ पे आपको उसका नेम शो हो जाएगा जिस भी व्यक्ति को आप भेजना चाहते हैं, ठीक है। नेम शो हो रहा है, उनसे पूछ लेना है कि इस नेम से आपकी पेमेंट होनी है, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पे जितनी भी पेमेंट होनी, जितने रुपए आपको भेजने हैं वो यहाँ पे आपको डाल देने हैं, ठीक है। इस तरीके से आपको यहाँ प्रोसीड टू पे पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपकी जो भी बैंक है एक से ज़्यादा, ठीक है, बैंक को सिलेक्ट कर लीजिए। और जैसे आप यहाँ सिलेक्ट करेंगे उसके बाद आपका जो भी यूपीआई पिन है, ठीक है, एक्स वाई जेड वो डालेंगे और यहाँ पे आपको डन कर देना है इस पर, ठीक है, और पेमेंट हो जाएगी और आपके सामने मैसेज भी आ जाएगा। तो आपको कैसे चेक करना है फिर जो पेमेंट हुई है वो सक्सेसफुल हुई है कि नहीं हुई है, तो आपको थोड़ा बैक जाना है इस तरीके से और यहाँ पे आपको इस तरीके से बैक जाना है और यहाँ पे आपको हिस्ट्री का ऑप्शन दिखेगा, यहाँ पे क्लिक करना है। हिस्ट्री पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो भी आपने पेमेंट की होगी क्यूआर कोड से वो यहाँ शो हो जाएगी, इस पर क्लिक करना है। अब वो कहेंगे कि ट्रांजैक्शन आईडी बता दीजिए, तो ट्रांजैक्शन आईडी ये देखो रही इस तरीके से, इसका आपको एक स्क्रीनशॉट ले लेना है, स्क्रीनशॉट उनके साथ आपको साझा कर देना है, ठीक है। तो फिलहाल मैं इस वीडियो में लेता हूँ विदा। वीडियो आपको ये कैसी लगी कमेंट पे हमें ज़रूर बताइए। जय हिंद, वंदे मातरम।